कोविड का प्रादुर्भाव नरम पड़ने से मनपा की आय पर सकारात्मक परिणाम हुआ है। पिछले साल के मुकाबले इस साल आय के आंकड़ों में उछाल आया है। मनपा की तिजोरी में उम्मीद से बढ़कर आय जमा होने की स्थायी समिति सभापति प्रकाश भोयर ने पत्र परिषद में जानकारी दी।
साल 2019 के पहले नौ महीने में मनपा की आय एक करोड़ थी। इसी कालावधि में साल 2020 में एक करोड़ रुपए मनपा की तिजोरी में जमा हुए, जबकि चालू वित्त वर्ष में सितंबर अंत तक मनपा की संपत्ति में 17 प्रतिशत वृद्धि हुई है। स्थायी समिति सभापति भोयर ने बताया कि विज्ञापन से मिलने वाली आय 21 प्रतिशत बढ़ी है। हालाँकि एलबीटी की आय में कमी हुई है। गत वर्ष जल आपूर्ति से 80 करोड़ तिरासी लाख रुपए आय हुई थी। चालू वर्ष में बढ़कर बयासी करोड़ इकतीस लाख एक सौ तेईस रुपए आय हुई है। बाजार विभाग से गत वर्ष 15 करोड़ रुपए आय हुई थी। इस वर्ष 3 करोड़ 8 लाख पर पहुंच गई है। नगर रचना विभाग से गत वर्ष 10 करोड़ 11 लाख 414 रुपए जमा हुए थे। इस वर्ष 30 सितंबर तक 111 करोड़ 42 लाख 125 रुपए आय हुई है।
अकरा करोड बासष्ट लाख एकोणपन्नास हजार पाचशे एक्केचाळीस रुपयाला आपण प्रशासकीय मंजुरी दिली. आणि त्याचप्रमाणे निविदा मंजुरी म्हणून आपण दहा करोड बेचाळीस लाख सोळा हजार पाचशे एकसष्ट रुपयांना निविदा मंजुरी दिली. माझ्या संपूर्ण कार्य कार्यकाळाचा जर विचार केला तर प्रशासकीय मंजुरी आपण संपूर्ण काळात एकसष्ट करोड बासष्ट लाख एक्कावन्न हजार पाचशे सत्याहत्तर रुपयाला एकूण प्रशासकीय मंजुरी दिली. आणि निवी एकूण निविदा मंजुरी आपण आजपर्यंत त्र्याण्णव करोड एकसष्ट लाख बावीस हजार आठशे बेचाळीस करोड रुपयाला आपण मंजुरी दिली आहे. त्याचप्रमाणे मागचा वर्षीचा corona काळ असल्यामुळे corona काळात फार कमी प्रकारचं उत्पन्न कमी उत्पन्न झालं होतं. नगर रचनामध्ये मागच्या वर्षी या वेळेसपर्यंत फक्त दहा करोड अकरा लाख शेहेचाळीस हजार एकशे चौऱ्याहत्तर रुपये उत्पन्न झालं होतं. पण आजच्या डेटपर्यंत आज या वर्षी याच डेटपर्यंत आपण एकशे अकरा करोड बेचाळीस लाख बारा हजार पाचशे सत्याहत्तर रुपयाचं आपण आतापर्यंत उत्पन्न केलेलं आहे.
nagpur में साल 2020 के मार्च महीने में कोविड का पहला पॉजिटिव मरीज मिला। धीरे धीरे पॉजिटिव का आंकड़ा बढ़ता गया। स्थिति नियंत्रण के बाहर जाती देख देश में लॉकडाउन लगाया गया। सभी कारोबार ठप हो जाने से मनपा की आय पर बुरा असर पड़ा। कोविड के कोहराम से साल 2020 मनपा की तंगी का वर्ष रहा। अप्रैल महीने में मनपा की तिजोरी में सिर्फ 12 करोड़ पंचानवे लाख रुपए जमा हुए। मई महीने तक 250 करोड़ से आय कम हुई। जून महीने में संक्रमण की तीव्रता कम होने पर साल 2019 के मुकाबले 9 करोड़ इक्यासी लाख ज्यादा आय हुई, लेकिन जुलाई, अगस्त और सितंबर में कोविड संक्रमण चरम पर पहुंच जाने से मनपा की आय पर बुरा प्रभाव पड़ा।